मैं मणिमहेश की कैलाश चोटी पे हूँ। ये आखिरी चोटी है, यहाँ के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल ही खाई सी है। और वो जो सामने नीचे दिख रहा है आपको, ये है कमल कुंड। ठीक है जी, कमल कुंड नज़र आ रहा है। इसके कोहरा इतना होने मैं नीचे जा रहा हूँ अब। आ, मैंने ये देखो आपने, ये है लास्ट जहाँ पे जहाँ से हमें मनी नज़र आती है। पर वैसा तो अभी हमें कुछ मिला नहीं, वैसे भोलेनाथ की कृपा। बुलाया था मैंने, आ गए, बाकी मैं रुका हूँ, आगे देखते क्या होता है। मैं नीचे जा रहा हूँ। बाय बाय, जय भोलेनाथ, जय मणिमहेश, जय हो त्रिकालदर्शी।
हेलो एवरीवन, और गाइस मैं आज आपके सामने एक viral video लेके आया हूँ। अभी मैंने सुबह इस वीडियो को देखा है और ये कोई लड़का है झारखंड से है और इसने इसके हिसाब से जो इसने कैलाश पर्वत की चढ़ाई की है और इस टाइम पे कैलाश पर्वत चोटी पे है। मुझे नहीं पता ये कितना सही है वीडियो, कितना गलत है, बट मुझे लगा कि ये वीडियो मुझे आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए, तो मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप लोग देखें और डिसाइड करें ये सही है या गलत है, और ज़रूर कमेंट करें इसके बारे में।
मैं अभी आधा नीचे आ चुका हूँ, आप देख सकते हैं मैं मणिमहेश का जो कैलाश पर्वत है इससे नीचे आ गया हूँ, खाली चट्टानों के बलबूते पे। मेरी हालत ऐसी हो गई है जो मैं आपको लोगों को बता नहीं सकता कि मेरी स्थिति कैसी हो गई है। मुझे अगर मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं मिला तो मेरी हालत और ख़राब हो जाएगी। कहीं कुछ भी नहीं है, बस ऊपर ही भोलेनाथ थे, शिवलिंग था। बहुत सी अजीब चीज़ें हैं जो मैं मैं आपको बताऊंगा। असंभव को संभव कर दिया। यही है हमारा मणिमहेश कैलाश, जो आपको ये झंडा सा दिख रहा है, यहीं से मणि का दर्शन होता है। और मैं अभी इस वक्त यहीं पे जी खड़ा हूँ। देख सकते हैं आप, ये है बिल्कुल खाई सी जैसी, रास्ते तो है नहीं, बस मैं इसी से जाने वाला हूँ। बिल्कुल ही डेंजर जोन है, पत्थर यहाँ पे घिसक रहे हैं। आ, मैं इसी से जस्ट हूँ ऊपर। मैंने kailash ki chadhai मैंने पूरी कर ली। लोगों का जो शंका था वो मैं अब मिटा सकता हूँ कि हाँ ऐसा कोई बात नहीं है, बस एक डर बना हुआ है लोगों के दिल में, दिमाग में। और आप देख सकते हो कि ये मेरे पीछे जो है यही है कैलाश का मेन, जहाँ से हमें सूरज की लाइट दिखती है और जहाँ पे मणि नज़र आता है। मणि जो दिखता है वो आपको इसी चोटी से दिखता है। अभी मैंने वहीं पे ऊपर बैठा था, जो मैंने कुछ वीडियो बनाई है। हाँ जी, और ये रास्ता है नीचे जाने की, और एक रास्ता ये है नीचे जाने की, जो रास्ता तो है नहीं, आप देख सकते हैं बिल्कुल डायरेक्टली एकदम हज़ार फीट नीचे ये गहरा जा रहा है, पर कोशिश करते हैं किस तरीके से जाने की। चलो यही है कैलाश, मणिमहेश कैलाश, जो आप देख सकते हैं। ये तकरीबन मुझे जहाँ तक लगता है बाईस हज़ार फीट की ऊंचाई पे है मणिमहेश का कैलाश। ये आखिरी चोटी है। ये जिस जगह पर मैं बैठा हूँ आप देख सकते हो कि यहाँ पे झंडा लगा हुआ है और ये कैलाश की आखिरी चोटी है, जहाँ पर लोग कहते थे कि किसी को भी चढ़ पाना नामुमकिन है। मैं इसके ऊपर चढ़ा हूँ, रास्ता नहीं है जी किसी भी तरीके से, किसी भी प्रकार से, ऑक्सीजन नहीं है यहाँ पे, बहुत दिक्कत से सांस भी ले पा रहे हैं हम और बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में हम अपने, मतलब मैं बोल पा रहा हूँ, क्योंकि किसी भी परिस्थिति में यहाँ पे आना बहुत खतरा है। पहला नंबर, रास्ता नहीं है, हर एक रास्ते पे पत्थरों का बम्बार है। आप देख सकते हैं कई जगहों पर एक ये जो झंडा हमारे पास दिख रहा है, ये कैलाश की लास्ट चोटी, जहाँ पर बोलते हैं कि भोलेनाथ यहाँ पे बैठते हैं, यहाँ पे होता है, मणि का दर्शन होता है, ठीक है। ये मैंने आखिरी चोटी तक आ चुका हूँ। बाकी क्या है, फॉग इतना ज़्यादा हो रहा है, मौसम इतना बुरा हो रखा है, बारिश भी कई बार आ गई, मेरे कपड़े कुछ गीले भी हो चुके हैं, गंदे भी काफ़ी हो गए हैं। मैं भी यहाँ से नीचे जाने वाला हूँ। मैं वैसे झारखंड के रहने वाला हूँ। मेरे मैंने भी सोचा कि आखिर क्या सत्य है, इस बात को जानने के लिए मैंने काफ़ी लोगों ने हज़ारों की संख्या मुझे मना किया कि यहाँ पे जाना खतरे से खाली। आप देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से ये यहाँ से डायरेक्ट अगर गिरने के बाद इंसान का हड्डियाँ भी मिल पाना बहुत नामुमकिन होगा। जो नीचे मैं आपको दिखा रही आखिरी चोटी है, यहाँ के बाद कोई भी आगे के कोई रास्ता नहीं है। यह सबसे लास्ट है जिसे मणिमहेश कैलाश बोलते हैं। यहीं से मणि का दर्शन होता है और मैं इसी जगह पे बैठा हूँ, उसी पे जहाँ पे मणि का दर्शन होता है। आप देख सकते हैं बस एक ऐसा है कि चेयर टाइप में बना है जिसमें कुछ सिंहासन है, जिसमें कुछ लोगों को बैठने जैसा है। हो सकता है भोलेनाथ का यहाँ पर प्रकोप है और मैं मानता भी हूँ कि शिव जी हैं यहाँ पे, क्योंकि मेरे साथ ऐसी घटनाएं हो चुकी है। मैं अब नीचे जा रहा हूँ क्योंकि मौसम काफ़ी ख़राब हो रहा है और बारिश हो रही है, मेरे पास और कुछ है नहीं एक्स्ट्रा, इसलिए जी धन्यवाद। मैं झारखंड का आया हूँ, आप देख सकते हैं मैं मिथुन पंडित झारखंड से। जय भोलेनाथ। बारिश होने लगी है तेज़, मुझे घराटों की तरह तहत नीचे पानी के साथ ही उतरना पड़ेगा, वरना मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। जय भोलेनाथ। मेरी भी आस थी पर पता नहीं अगर पूरा करते हैं कि नहीं करते हैं। बाकी आप देख सकते हैं बर्फ़ की कलियां गिर रही हैं यहाँ पे, बारिश नहीं है, बर्फ़ गिर रहे हैं, बर्फबारी हो रही है, बरसात पानी का नहीं है। ये मणिमहेश की आखिरी चोटी पे मैं बैठा हूँ, जहाँ से आप देख सकते हैं। लोगों का कहना था कि यहाँ कोई भी नहीं आया। चलो जी नीचे चलते हैं हम।
ये जो बिल्कुल आप नीचे हमारे सामने देख रहे हैं, ये है कमल कुंड। और बिल्कुल वो जो सामने नज़र आ रहा है आपको यहाँ, वो है शिव कुंड और ये है कमल कुंड। और ये जो आप ब्लैक पट्टी देख रहे हैं नीचे आ, ये जो किनारा देख रहे हैं आप, यहाँ से ऊपर आज तक किसी ने इस पर्वत पे चढ़ाई नहीं की है। इतिहास गवाह है, एक गड़ेरिया और एक सांप के अलावा इस पहाड़ पे किसी ने नहीं चढ़ाई की। तो आ, मैं इस हिसाब से इस जगह पे चढ़ने वाला मैं पहला शख्स हूँ। ये जो नीचे की जो एरिया देख रहे हैं आप, बस यहाँ ये लास्ट है, जो यहाँ से रिटर्न सभी हो जाते हैं। यहाँ के बाद किसी ने चढ़, और यहाँ से तकरीबन जहाँ से इसकी बॉर्डर है वहाँ से तकरीबन मैंने 500 फीट ऊपर चढ़ गया और आधी मैंने कैलाश पे चढ़ाई कर रखी है, आधी कैलाश मैंने चढ़ चुका हूँ। जो लोग कहते थे कि ऊपर चढ़ा नहीं जाता, ऐसा है वैसा है, मौत हो जाती, चलो अगर मर जाता है कोई शख्स तो इससे अच्छी जगह नहीं होगी। मैंने सोच के आया कि चलो मरेंगे आज तो भोले के ही घर पे मरेंगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। और आप देख सकते हैं ये सामने मेरे पीछे कैलाश है जो सामने नज़र आ रहा है, और मैं ऊपर ही जाने वाला हूँ। आखिर देखता हूँ क्या है सच्चाई, क्या है। मर गया तो कोई गम नहीं, मरने के बाद हो सकता है मैं वीडियो आप लोग पर शेयर ना करूँ, अगर शायद किसी वजह से चला जाए तो। मेरा नाम मिथुन पंडित है, मैं झारखंड का रहने वाला हूँ। मेरे पास मेरी आइडेंटिफिकेशन आधार, अगर मेरी डेथ बॉडी नीचे जाती है तो वो आइडेंटिफाई करके पहुँचा दे घर तक। बाकी मैं जो हूँ कि ऊपर जाने जा ही रहा हूँ जी। जय भोले, जय शंकर। ये जो आप देख रहे हैं ये कमल कुंड है और मैं मणिमहेश की कमल कुंड के से इतना ऊपर चढ़ाई चढ़ चुका हूँ। ये है मणिमहेश, और जो ये फॉग के कारण दिखाई नहीं दे रहा है, ये फॉग के उस पार को है श्री कुंड और उससे नीचे है गौरी कुंड, जबकि मैं इससे काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ। आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी, और ये जो है इसे बोलते हैं चंबा कैलाश। जी हाँ, यहीं से मणि के दर्शन होती है। ये चंबा कैलाश है जहाँ पर मैं चढ़ रहा हूँ इस वक्त। जी बताते हैं कि दुनिया में अभी तक ये कोई भी शख्स इस पर चढ़ नहीं पाया, जिसमें मैं इस पर भी चढ़ाई कर रहा हूँ। कुछ तो फॉग आ रहे हैं यहाँ पे, मौसम ख़राब हो रहा है, जिस वजह से थोड़ी सी दिक्कतें आ रही है। और ये कमल कुंड से मैंने तकरीबन एक डेढ़ घंटे में यहाँ तक आ पाया हूँ। और मैं मिथुन पंडित झारखंड का हूँ। जी हाँ, मैं झारखंड से का रहने वाला हूँ। स्पेशल मैंने एक लाख रुपए खर्च करके सिर्फ यहाँ पे आया हूँ मणिमहेश के लिए। और मैंने काफ़ी सुना है कि यहाँ पर कि कोई भी आज तक चढ़ाई नहीं चढ़ पाया, नहीं चढ़ सका है। इस वजह से मैं इस प्रूफ को देखने आया हूँ। आखिर कारण क्या होती है कि नहीं चढ़ पाता है, साइंटिफिक रीज़न भी हो सकती है, या फिर वाकई में क्या शंकर जी ऊपर हैं या शंकर जी की पावर है, नेचुरल पावर है, क्या है, मैं इस जानने के लिए यहाँ पे आ रखा हूँ। और मैं ऊपर चढ़ के ही जाऊँगा, चाहे आज हो जाए, दो दिन लग जाए। मैंने कुछ सुविधा नहीं लेकर आया है, खास करके मेरे पास सिर्फ एक पानी की बोतल है, खाने के लिए मैंने नहीं लाया है। और काफ़ी सारा टाइम भी हो चुका है, अभी तकरीबन डेढ़ बज रहे हैं।
आगे मैं ऊपर चढ़ता हूँ कैलाश पे, इसके बाद मैं आप लोगों को अपडेट दूंगा क्या है, क्या हुआ नहीं हुआ मेरे साथ। कितनी स्थिति ख़राब है कि बस ये ये पूरी फिसलन वाली चट्टानें देखना आपने, ये कैसे गिर रही है सो देख लो। ये बस ऐसे ही सरकते हुए नीचे चले जाएंगे अगर हल्का सा मिस्टेक हुआ तो। मैं अपने पैर के और चारों मतलब हाथ पैर सारा यूज कर रहा हूँ, ग्लव्स लगा रखा है। आप देख रहे हैं मेरे कपड़े की स्थिति कैसी हुई, ग्लव्स कैसा हो रखा है ये मिट्टी से। दरअसल ये क्या है, पूरा ये ख़राब है। मैं जाते समय पानी बोतल मेरा यहाँ गिर गया था, आप देख सकते हो पानी बोतल है भी, मैं उसे लेकर वापस जाऊँगा। बस नीचे उतरने का देर है, फिर इसके बाद सबको आपको बताते हैं क्या क्या फीलिंग। बहुत सी अजीब चीज़ें यहाँ पे है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं है, सब बहुत कुछ है जो अपनी फीलिंग में बताऊंगा। दरअसल मुझे दिक्कत क्या हो रही है, सांस की बहुत प्रॉब्लम है। मेरे पास किसी तरीके से कोई बैकअप चीज़ नहीं था, ना बैग है, ना खाने का है, ना पीने का है, ना मेरे पास कोई, हाँ इतनी ज़्यादा दिक्कत है सांस की कि बोल पाना दूर के बाद अंदर को सांस लेना मुश्किल हो रहा है। और बाकी आगे बताते हैं जी। चलो, बहुत बुरी तरीके से ये देख लीजिए खाई है, यहाँ से रास्ता तो दिख भी नहीं रहा, पर मैं जो हूँ इसी भी रास्ते से उतरने वाला हूँ। अगर इसमें से गलती से एक भी चट्टान मिस कर गया तो मेरा यहीं पे कब्र खुद जाएगा। अब देख सकते हो एक के ऊपर एक बस टिका हुआ है, कोने कोने से लग लग के टिका हुआ। ये बस जो नीचे देख रहे थोड़ा बस वहाँ पे अगर हम पहुँच जाते हैं तो काफ़ी एरिया फिर हमें समतल सब मिल जाएगा नीचे जाने को। लेकिन मौसम भी ख़राब हो रहा है, मुझे जल्द से जल्द नीचे जाना पड़ेगा।